तो आज पहली बार मैं 20 सेकेंड स्ट्रेटेजी का लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। देखो 10 सेकंड पहले मैंने ट्रेड लिया है एंड यहाँ पे ट्रेड में एंट्री मारते ही हमारा प्रॉफिट हो गया है। एक्चुअली यहाँ पे क्या होता है, हमारा तुरंत प्रॉफिट होता है 20, 30, 40 सेकंड में, इसलिए मैं रिकॉर्डिंग कर ही नहीं पाता हूँ। एंड यहाँ पे देखो हमारा टारगेट की तरफ आ रहा है। इतना फास्ट यहाँ पे होता है कि हम तुरंत एंट्री एग्जिट हो जाता है। अब यहाँ पे टारगेट हो जाए एग्जिट, ठीक है, हमारा यहाँ पे प्रॉफिट बुक हो चुका है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि I think कितना, ये देखो 161 तो चार्जेस लगा है and 30 40, I think 40 second में हमारा ट्रेड कंप्लीट, 40 सेकेंड में profit book. Hey guys, welcome back again to trading with MS. Morning time में जो मैंने एक ट्रेड लिया था वो तो मैंने रिकॉर्डिंग किया था एंड आपको मैं इस क्लिप के आगे लगा दूंगा। एंड यहाँ पे फिर मैंने एक ट्रेड और लिया, दोनों ट्रेड सक्सेसफुल एंड हमारा टोटल आज प्रॉफिट हुआ है 3550। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ मुझे बार बार कल से डाउट आ रहे थे कि सर आप हर रोज़ ना प्रॉफिट करते हो लगभग 3000, 4000, 6000 या फिर 5000 या फिर 2000, लेकिन आपका एक लॉस जो है ना वो मैक्सिमम 20,000 तक गया है। तो क्या 20 सेकेंड स्ट्रेटेजी जो है उसका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऐसा है कि आप प्रॉफिट लेते हो 5000 लेकिन लॉस जा रहा है 20,000? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि देखो यहाँ पे जो आज मैं ट्रेड ले रहा था ना वो ट्रेड हो रहा है मेरे 400 क्वांटिटी, या फिर मैं 500 क्वांटिटी लेता हूँ या फिर 900 लेता हूँ मैक्सिमम। जिस दिन 6000 प्रॉफिट था उस दिन I think मैंने 900 क्वांटिटी लिया था। लेकिन कल क्या हुआ, मैंने मेरे पास 1800 क्वांटिटी था, 1800 एंड क्वांटिटी बढ़ी थी इसलिए मेरा एसएल बढ़ा गया। अब यहाँ पे देखो पहला मैंने ट्रेड लिया वहाँ पे फाइव पॉइंट का एसएल, तो कितना गया मेरा लगभग 9000 या 10,000 I think गया लॉस, ठीक है। सेकेंड ट्रेड में फिर से 9000 10,000 गया, ऐसा मिला के मेरा 18,000 या 20,000 लॉस हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एसएल बढ़ा नहीं, ऐसा नहीं कि हम लोग टारगेट ले रहे हैं मान लो फाइव पॉइंट का तो हम एसएल ले रहे हैं 20 पॉइंट का, ऐसा बिल्कुल नहीं है। 20 सेकेंड स्ट्रेटेजी में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:1 का है एंड मैं 1:1 लेके क्यों चलता हूँ, क्योंकि 20 सेकेंड स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा अच्छी है। आप लोगों ने खुद देखा है, मैंने आपको प्रूव करके भी दिखाया है, इसलिए मैं इसकी जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी 1:1 रखता हूँ। अगर मैं कमा रहा हूँ 3000 तो लॉस भी 3000 ही लूँगा। कल 20,000 लॉस था क्योंकि वहाँ पे क्वांटिटी बड़ी थी, प्लस वहाँ पे एक ट्रेड जो ज़ेरोधा ग्लिच हुआ था, मैं अपनी एंट्री करने के बाद एग्जिट कर ही नहीं पा रहा था, बार बार मैं एग्जिट मार रहा हूँ लेकिन एग्जिट नहीं कर पा रहा था, ज़ेरोधा ग्लिच हुआ था, ठीक है। बहुत लोगों ने कल एक्सपीरियंस किया था, तो उसकी वजह से मेरा एक जो एसएल था वो लगभग 8 या 9 पॉइंट तक पहुँच गया था। मेरे को निकालना था 5 पॉइंट में, लेकिन निकला वो 9 या 10 पॉइंट के आसपास, तो उसकी वजह से वहाँ पे एक थोड़ा लॉस बढ़ा हुआ। एंड सेकंड वाले में नॉर्मल 1800 क्वान्टिटी थी, इसलिए मेरा थोड़ा वहाँ पे लॉस 10,000 गया एंड मिला के 20,000 लॉस हुआ है, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि 20 सेकंड स्ट्रेटेजी का रिस्क रिवॉर्ड रिवॉर्ड रेशियो ख़राब है, 1:1 है, क्योंकि scalping strategy में ये सबसे बेस्ट रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहता है। प्लस 20 सेकंड स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, इसलिए मैं इसको वन इस टू वन रख रहा हूँ। अब आज का ये वीडियो देखने के बाद शायद बहुत लोगों के डाउट होने वाले हैं कि सर आप यहाँ पे 5 पॉइंट कैप्चर कर रहे हो, क्या ये रिस्क हो सकता है? मैं आपको इतना ही बताना चाहूँगा, एंड जिन लोगों ने 20 सेकेंड स्ट्रेटेजी बाई भी की है उनको भी पता है ये चीज़ कि ये जो 5 पॉइंट या फिर 6 पॉइंट्स का टारगेट हम लेके निकलते हैं विद इन 20 सेकेंड या फिर 40 सेकेंड, ये ईजी मनी है। इसके लिए आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ना मार्केट को मेहनत करने की ज़रूरत है। मार्केट चाहे कहीं भी जाए, आपको आराम से विद इन 20 सेकेंड या फिर विद इन 1 मिनट मैक्सिमम आपको ये 5 पॉइंट मार्केट दे के जाता है। इसको बोलते हैं हम ईजी मनी एंड यही सबसे बेस्ट बेनिफिट है 20 सेकेंड स्ट्रेटेजी का, बिना कुछ किए प्रॉफिट कमाने का। तो I hope मैंने आपके डाउट क्लियर कर दिए एंड हम फिर से कंटिन्यू ट्राई करेंगे कि कंटिन्यूस प्रॉफिट स्ट्रीक बनाएं। हमारा इस मंथ में 20 सेकंड स्ट्रेटेजी से एक लॉस हुआ है एंड एक और लॉस है जो कि 20 सेकंड स्ट्रेटेजी की वजह से नहीं बल्कि दूसरी एक स्ट्रेटेजी की वजह से। मैंने आपको उस वीडियो में कंप्लीटली डिटेल में एक्सप्लेन भी किया है। एंड यहाँ पे देखो आज मार्केट काफ़ी ज़्यादा गिरा है, इसको आप बोल सकते हो कि प्री मार्केट बजट रैली है। आ, यहाँ पे देखो मार्केट ने कल परसों ऊपर की साइड रैली भी दिया, अभी नीचे की साइड भी आ रहा है। तो यहाँ पे बजट में क्या होगा किसी को नहीं पता है, लेकिन यहाँ पे प्राइस एक्शन ने आज अच्छे से काम किया। जो भी लेवल था इंपॉर्टेंट लेवल, मैंने आपको पहले एक वीडियो में बताया भी था, वो लेवल आज के दिन ब्रीच हुआ अच्छी तरह से प्राइस एक्शन के साथ में। एंड आपको अगर याद है तो मैंने क्लियरली बोला था उस लेवल के अगर नीचे आके या फिर उसके पास में कंसोलिडेशन होता है तो फिर मार्केट गिरेगा। उस दिन भी ऐसा हुआ एंड आज भी सेम चीज़ हुआ। यहाँ पे देखो ये लेवल के पास मार्केट आया, थोड़ा होल्ड किया, कंसोलिडेशन हुआ, फिर नीचे की साइड आया, बड़ा सा आपको रैली मिला है। ठीक है, तो मैं आपको जो वीडियोस देता हूँ एनालिसिस करके वो भी इंपॉर्टेंट है। 20 सेकंड स्ट्रेटेजी के बारे में कुछ बताता हूँ वो भी इंपॉर्टेंट है। एंड मार्केट में ऐसी चीज़ें जो होती है एक एक करके, इनको आप याद रखो या फिर लिख के रखो, मार्केट में काम आती है एंड आपको यही चीज़ें प्रॉफिट बनाने में हेल्प करती है। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया है, लाइक ज़रूर करना एंड फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करना।